भारत और बांग्लादेश के बीच कल यानी कि 3 नवंबर से 3 मैचों की T20 series का आगाज शुरू हो जाएगा। बता दें आपको कि दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में T20 series का पहला मुकाबला खेला जाना है, लेकिन T20 series के पहले मुकाबले से ठीक पहले टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा जमकर गुस्सा होते हुए नजर आए। जी हां, आपको बता दें कि रोहित शर्मा हाल ही में अरुण जेटली मैदान पर प्रैक्टिस कर रहे थे और मैदान पर प्रैक्टिस करते करते उन्हें थ्रो डाउन स्पेशलिस्ट की गेंद लग गई, जिसके बाद रोहित शर्मा का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। जी हां, खबरों की माने तो रोहित शर्मा तुरंत प्रैक्टिस सेशन से बाहर चले गए, जिसके बाद ये खबरें आने लगी कि रोहित शर्मा शायद T20 series से बाहर हो जाएंगे। लेकिन इसके बाद रोहित शर्मा को BCCI की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि वो फिट हैं और वो पहला T20 खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन रोहित शर्मा को लेकर खबर ये आ रही है कि रोहित शर्मा बैटिंग कोच और थ्रो डाउन स्पेशलिस्ट से काफी ज्यादा नाराज दिखाई दिए थे, जिसके बाद उनका गुस्सा सातवें आसमान पर था। हिटमैन, जो टीम इंडिया की आन बान और शान कहे जाते हैं, विराट कोहली की गैर मौजूदगी में भारतीय टीम को लीड कर रहे हैं। ऐसे में अगर रोहित शर्मा भी चोटिल हो जाते तो भारतीय टीम को बांग्लादेश के हाथों हार का सामना भी करना पड़ सकता था। लेकिन रोहित का गुस्सा तो शांत हो गया, लेकिन कड़ी मशक्कत के बाद। बता दें आपको कि विक्रम राठौर और थ्रोडाउन स्पेशलिस्ट की कई बार मिन्नतों के बाद रोहित शर्मा माने और उसके बाद उन्होंने प्रैक्टिस में आने का दोबारा फैसला किया। अब देखना दिलचस्प होगा कि रोहित शर्मा का ये गुस्सा क्या मैदान पर दिखता है। क्या रोहित शर्मा ये गुस्सा बांग्लादेशी गेंदबाजों पर उतारेंगे? क्योंकि अगर ऐसा हो गया तो जमकर रनों की बारिश होने वाली है। ANP news room की रिपोर्ट।